अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ इंस्पिरेशन रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में आपके मन में किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा चल रही है, एक उलझन चल रही है और इस उलझन, इस दुविधा के सब Sagittarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन फाइव ऑफ इंस्पिरेशन रिवर्स के नीचे फियर का कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का एक डर आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, एक और चीज़ मैं ऐड ऑन करना चाहूँगी, कुछ के लिए हो सकता है कि मन में एक दुविधा चल रही है, कुछ के लिए हो सकता है कि Partner के साथ एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है, यानी कि आप लोगों के व्यूज़ नहीं मिल रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है। और फिर से कहूँगी, उसका रूट कॉज कहीं कोई भी फियर रहता हुआ दिख रहा है। ये जनरल रीडिंग है, ये फियर भी सब Sagittarius के लिए डिफर करेगा। और कहीं मिड जुलाई में इसी फियर से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, या हो सकता है कि कोई और चीज़ आपके Relationship में हो रही है, पर्सनल लाइफ में हो रही है, जो एक हैप्पीनेस, जॉय आपको दे रही है। बहुत यू नो एनर्जेटिक आप महसूस कर रहे हैं, एक एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि Partner के साथ आप मैरिज लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं और इसी चीज़ पे Partner से बात करना चाह रहे हैं, या फिर इससे रिलेटेड बातें हो रही हैं आप दोनों के बीच में, और आपकी तरफ से ज़्यादा इस चीज़ का एक इनिशिएटिव रह रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ Sagittarius के लिए रहेगा। ओवरऑल रीज़न कोई भी हो Sagittarius, मिड जुलाई में आप काफ़ी हैप्पी, काफ़ी खुश रहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए हाइडिंग का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ या तो आप अपने Partner से हाइड कर रहे हैं या कितनी बार ये होता है हम खुद से भी हाइड कर रहे होते हैं। यहाँ पर कोई इमोशन हो सकती है, कोई फीलिंग हो सकती है, कोई लिटरली बात हो सकती है या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर एक ट्रांसपेरेंसी या तो अगेन मैं कहूँगी Partner के साथ नहीं है या फिर खुद से भी आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, खुद से भी कोई चीज़ छुपा रहे हैं। कितनी बारी हम अपनी फीलिंग्स को ही नहीं एक्सेप्ट करते हैं, वो एट टाइम्स पॉजिटिव होती हैं, एट टाइम्स नेगेटिव होती हैं। तो कहीं you know एक हाइडिंग वाली, सीक्रेसी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और एंड जुलाई के लिए एस ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है कि बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, यानी कि माइंड से चल रहे हैं, इमोशंस को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं और एक नए तरीके से, नए आइडिया के साथ चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए आई डोंट केयर का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज को कंफर्म करता है कि आप बियॉन्ड द पॉइंट परवाह नहीं कर रहे हैं। अब देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है तो ये परवाह ना करना भी सब Sagittarius के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है सोसाइटी, रिलीजन या फिर फैमिली या किसी भी तरीके की अगर रिस्ट्रिक्शंस हैं या उनकी तरफ से कुछ इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, तो कहीं एंड जुलाई में आपको ऐसे लग रहा है कि भाड़ में गए सब, मुझे किसी की परवाह नहीं है। तो कहीं you know एक आई डोंट केयर वाला एटीट्यूड उन लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। कुछ Sagittarius के लिए भी हो सकता है कि Partner की कोई बात आपको हर्ट कर रही है, आप उसके बारे में you know ऐसी एनर्जीज में हैं कि आपको परवाह नहीं है, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है Partner की परवाह नहीं कर रहे हैं भाई, स्पेशली you know partner अगर आपको उस तरीके से इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं या एक स्पेशल फीलिंग नहीं करा रहे हैं या कुछ मुद्दे भी उनके साथ रह रहे हैं, तो आपको ऐसे लग रहा है कि भाई मुझे Partner की भी परवाह नहीं है। अब जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सब Sagittarius के लिए डिफर करेगा, बट कोई बात ज़रूर है जिसको लेकर एक बिंदास, बेखौफ, निडर वाली एनर्जीज मन ही मन एंड जुलाई में आती हुई दिख रही हैं। और कहीं फिर से कहूँगी बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, इमोशनल होकर नहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है two of emotions reverse. Two of emotions कहीं Love, केयर, प्यार, मोहब्बत की बात करता है, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो कुछ Sagittarius के Partner के लिए हो सकता है कि भाई Love, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस तो कर रहे हैं, एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, या फिर अपनी तरफ से उस तरीके से इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं जिस तरीके से वो लेते हैं, या फिर किसी भी तरीके का एक डिस्टेंस हो सकता है इमोशनल लेवल पे स्पेसिफिकली वो आपके साथ महसूस कर रहे हैं। और, और, और इसके लिए सब Sagittarius के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए टैबू का कार्ड कहता है कि कहीं वो भी you know हो सकता है किसी चीज़ से डर रहे हैं। अब देखिए टैबू कहीं रिलीजियस या स्पिरिचुअल या सोशल जो भी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, जो भी चीज़ें हमें प्रोहिबिटेड हैं एक तरीके से, हमें पाबंदी है, हमें मना है, उनकी बात करता है। तो हो सकता है कि सोशल रिलीजियस जो भी एक पाबंदियाँ हैं आप दोनों के Relationship में, या मैं कहूँगी अगर हैं तो उनके ऊपर फोकस कर रहे हैं, या फिर उस वजह से कहीं जिस तरीके से वो एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं उस तरीके से नहीं आगे आ रहे हैं। और ये देखिए जो पाबंदी है उनका अपना बिलीफ सिस्टम भी हो सकता है, उनका अपना सोच भी हो सकती है जिसकी वजह से वो इस तरीके की एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। जो भी हो, कहीं मिड जुलाई के लिए हेजिटेशन एंड टेम्परेंस के कार्ड कहते हैं, मन ही मन में जितना भी हेजिटेट कर रहे हो, जितना भी हिचकिचा रहे हों, जितना भी रिलक्टेंट हों, कहीं सरफेस लेवल के लिए एक बैलेंस मेंटेन करते हुए इस Relationship में इनिशिएटिव एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए एक यूनियन मिड जुलाई में वो भी चाहते हुए दिख रहे हैं। अब ये यूनियन भी सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है मैरिज चाह रहे हैं या फिर you know ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा आपसे मिलना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं एक बैलेंस मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। कोई भी चीज़ Sagittarius आपके Partner ओवर नहीं करते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड जुलाई के लिए यहाँ पर spying and two of inspiration के कार्ड्स कहते हैं कि वो इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। एंड uh, आपके ऊपर पूरी उन्होंने नज़र रखी हुई है। स्पाइंग का कार्ड कहता है आपको बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, आपकी हर हरकत, आपकी हर चीज़ पे वो अगेन कहूँगी नज़र रखे हुए हैं या फिर उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। एंड कहीं एक कॉन्फिडेंस उनको इस Relationship पे आता हुआ दिख रहा है, आप पे आता हुआ दिख रहा है, और इसी कॉन्फिडेंस की वजह से या कोई और भी रीज़न हो सकता है, उनको ऐसा लग सकता है एंड जुलाई में कि भाई इस Relationship को आगे बढ़ाया जाए, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाया जाए। तो जिस भी लेवल पे आपका Relationship है उस लेवल से कहीं नेक्स्ट लेवल पे अगेन आपके Partner इस Relationship को लेकर जाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई मंथ के लिए सबसे पहले कार्ड्स हैं knight of emotions reverse and beyond my control. तो देखिए आप दोनों की जो भी एनर्जीज हों, कहीं अगर हम जुलाई स्टार्टिंग की एनर्जीज देखें तो बहुत एक ओवरवेलमिंग इमोशंस रह सकती हैं, बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक होते हुए दिख रहे हैं। And in the process sensitive भी हो रहे हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हो सकता है हर्ट भी कर रही हों, और आप दोनों या आप दोनों में से किसी को ऐसा लग रहा है कि भाई मेरे बस में ही नहीं है जो भी मैं फील कर रहा हूँ, जो भी मैं फील कर रही हूँ। तो चीज़ें, इमोशंस, फीलिंग्स आपके या आपके Partner के कंट्रोल से बाहर जाती हुई दिख रही हैं। एंड लवर्स रिवर्स का कार्ड अगेन देखिए एक बहुत प्यार, मोहब्बत, love, care, intense, passionate emotions, feelings के होने की बात करता है। लेकिन ये कार्ड रिवर्स है तो या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उस तरीके से नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, यानी कि जो महसूस कर रहे हैं वो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। और देखिए जिस तरीके से कनेक्ट करना चाहिए या फिर जिस तरीके से कनेक्ट करना चाहते हैं उस तरीके से नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं। कितनी बार ये होता है ना, हम अपने Partner के साथ में और मन करता है कि बस हम उनको हक कर लें या फिर you know उनका हाथ पकड़ कर बैठ जाएं, लेकिन हम हेजिटेट करते हैं। और आपके Partner के लिए तो देखिए लिटरली हेजिटेशन का कार्ड है और आपके लिए हाइडिंग का कार्ड है। तो ये भी हो सकता है Sagittarius आप अपनी इमोशंस को छुपा रहे हैं, आप अपनी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं, उस तरीके से नहीं Partner को एक्सप्रेस कर रहे हैं जिस तरीके से आप महसूस कर रहे हैं। और कहीं लवर्स रिवर्स का कार्ड एक किसी तरीके के डिस्टेंस के होने की बात करता है। अब ये डिस्टेंस कुछ Sagittarius और उनके Partner के लिए इमोशनल लेवल पे हो सकता है, यानी कि फिजिकली साथ हैं लेकिन जैसे कि हमने अभी देखा एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, तो वो एक खुल के you know connection नहीं बनता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि इमोशनल लेवल पे कनेक्ट कर रहे हैं लेकिन फिजिकल लेवल पे एक दूरी है, किसी भी रीज़न की वजह से हो सकता है। आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस Relationship में हैं या फिर आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं। अगेन जो भी मेरे माइंड में आया मैंने कहा, सबके लिए डिफरेंट रीजंस हैं होंगे। एंड डीपर लेवल के लिए I know, I see, I feel within का कार्ड कहता है कि मन ही मन आप दोनों ही एक दूसरे को समझ पा रहे हैं। जैसे कि अभी हमने देखा कि शायद उस तरीके से नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर उस तरीके से नहीं कनेक्ट कर रहे हैं जिस तरीके से डीपर लेवल के लिए महसूस कर रहे हैं। जैसे कि आपके Partner के लिए हमने हेजिटेशन कार्ड में देखा, आपके लिए हाइडिंग के कार्ड में देखा, लेकिन मन ही मन समझ रहे हैं कि भाई सामने वाला क्या महसूस कर रहा है, क्या उसकी फीलिंग है, क्या वो कहना चाह रहा है। तो हर चीज़ को आप दोनों ही मन ही मन समझते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये बहुत बड़ा एक रीज़न है कि आपको ऐसा लगे कि चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं। यहाँ पे फाइव ऑफ वॉइसेस का कार्ड कहता है आप दोनों को ऐसा लग सकता है कि भाई ये तो Relationship के लिए फेयर नहीं है, या कोई और भी रीज़न हो सकता है, एक अनफेयर एनर्जीज, एक इनजस्टिस महसूस कर रहे हैं। अब देखिए बहुत छोटी सी भी चीज़ हो सकती है कि आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहा है और you know अच्छा नहीं महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि भाई ये नहीं होना चाहिए था, आप लोगों को साथ में होना चाहिए था। ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है। इस तरीके से बहुत छोटी मोटी कोई भी चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक को ऐसा लग रहा है कि भाई ये फेयर नहीं है, कहीं जो आप डिज़र्व करते हैं, ये Relationship डिज़र्व करता है, वो नहीं मिल पा रहा है। और जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए गार्जिंग एंजल का कार्ड कहता है आप दोनों को ही एक दूसरे से गार्जिंग एंजल वाली फीलिंग आ रही है। जैसे होता है ना, जब हमारे गार्जिंग एंजल हमारे साथ में होते हैं, एक सुकून होता है, एक पीस होती है, ऐसे लगता है कि कोई भी प्रॉब्लम हुई ना तो सॉल्व कर देंगे। इसी तरीके की फीलिंग आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए July 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।